यह पूरी फैमिली यह देखे यह भाग यह भाग यह भाग और यह बहुत ही तखड़े सामडी है क्या बहतरीन मुव्मेंट है लंगूर बैठे हैं एक साथ कित्ती सारी फैमिली पीछे की साइड है इस पॉर्टिट लो गाइज वेलकम बैक तुम्हान न्यू ब्लॉग और मै दिख रहे हैं अभी व्लॉग जोन हमें इस समय मोहान छेत्र में और यहां से निकल के जाएंगे सुन्दरखाल विलेस तक आपको कराते हैं साम के वक्त कुछ जंगल सफारी और जिसे आप कह सकते हैं जंगल ड्राइब हम अपनी बाइक से हैं और लेकर जाएंगे आगे देगी वो आपको दिखाने की कोचिस करते हैं इदर की साइड बोल लगा कभीला रिजॉर्ट का और इदर नीचे की साइड है चुकुम बिलेज जिदर काफी सारे आपको होमस्ते और कुछ सुन्दर सुन्दर रिजॉर्ट भी मिल जाएंगे और सामने की साइड है उदर प यह भागते हुए तो चलते हैं आगे की और और रिजिस्टर नहीं करते हैं तो दोस्तों और फिर आवे हैं को टाइगर टाइगर में क्या पता है इदा शाम के वक्त आज आपको टाइगर भी देखने को मिल जाए इस तो एक चीज आपको और दिखा दूं यह जो आप दोन तरह मिट्टी देख रहे हैं अभी बारिस परने से कुछ यह इधर की साइड डब गई वरना इधर की साइड जब बड़ी कारे और ट्रक निकलते हैं तो बिलकुल धुन्दी धुन्दो जारी दिन में भी कुछ द दोनों साइड डलवाई थी मिट्ती जो फिलाल बारिस परने से बैच चुपी है और इधर नीचे की साइड है जीरो पॉइंट यह देखें दोस्तों और इधर की साइड कुछ साइटिंग भी हो रही है अब दूर से देखने में तो टाइगर से ही लग रहे हैं और पास जा पर में जो कि फिलाल बिल्कुल सूखी पड़ी है तो चलते हैं जल्दी से जीरो पॉइंट पर देखते हैं कि उदर नीचे की साइड क्या देखने को मिल ला यह देखें लोग यह देखें दोस्तों नीचे की साइड जा रहे है कुछ स्पॉर्टिट डियर यह देखें दोस्तों नीचे की साइड बहुत सारे स्पॉर्टिट डियर दिखाई दे रहे हैं पीछे की साइड और यह किदर की साइड नीचे है और कुछ स्पॉर्टिट डियर पीछे भी दिखाई दे रहे हैं यह देखे यह देखे दोस्तों इधर नीचे की साइड काफी सारे स्पॉटिड डियर आपको चड़ते वे दिख जाएंगे और चले यह मस्त हवा और पूरे ग्राउंड में जीरो पाइंट पे स्पॉटिड डियर दिखाई दे रहे हैं यह देखे जो करने हैं शाम के वक्त पेट पूजा और ऐसे में यह एकसर टाइगर आके कर देता हैं पे हमला तो दोस्तों यह शाम का वक्त काफी खतरनाक होता है यह देखे दोस्तों पीछे की साइड एक स्पॉट सामा डियर भी दिखाई दे रहा है यह देखे वो खड़ा पीछे की साइड सामा डियर और इदर की साइड से कुछ कुछ गुटोगी आवाज भी आ रही है दोस्तों चलते हैं बापिस सुन्दर खाल विलेच की ओर और देखते हैं कि और रस्ते में क्या देखने को मिलता है तब तक करते हैं साम के वक्त जंगल को एंजवाए और इदरी की साइड से अभी कुछ देर पहले काफी सारे स्पोटे डियर पार करके गए नीचे जंगल क्यों जीरो पॉइंट क्यों विवर साइड दोस्तों ये साम के वक्त टाइम है काफी कतरना क्योंकि इसी टाइम पर अक्सर टाइगर भी क्रॉस करते हुए दिख जाएगा ये देखिए शाम के वक्त ज्यादा तर टाइगर क्रॉस करके जाता है विवर साइड और दिन बर रहता है जंगल में छुपके और शाम के वक्त शिकार की तलास में और कुछ पानी पीने भी जाता है ये देखिए दोस्त अभी जब हम आये थे तो इधर की साइड ये पेर टूटा हुआ नहीं था अब देखिए ये दर की साइड इत्ती बड़ी डाली तूटके गिरी तो दोस्तों ये जंगल है यहां क कहीं भी कुछ भी हो सकता है अचानक आपको दिखाई दे सकता है कुछ भी और कहीं भी ये पेर आपके उपर भी गिर सकता है ये देखिए कित्ती बड़ी डाली है अचानक किसी पेर पे या किसी के उपर गिरती तो इसको खत्रा भी हो सकता था देखे दोस्ते दा कि साइट दिखाई दे रहा है सामण डिया अंदर कि सायट यह देखे पूंछ छल्ट भी दिखाई दे रही होगी यहгор नहीं भी आपको कुछ भी दिखाई दे सकता है तो चलते हैं आगे क्यों और यह ज्यादा सेफ नहीं है कि दोस्त किती सारी सफारी की जीप जाते हैं और शाम के वक्त यह अक्सर आपको वाइड लाइफ की ज्यादा मुवमेंट दिखाई दे जाएगी यह देखें कैसा पेड़ गिरा पड़ा है बिलकुल तिर्चा हो और उत्रखंड में 65% फॉरेस्टी फॉरेस्ट है तो दोस्तो हम गर्व है कि हम उत्रखंड में रहते हैं और तब इदर की साइट काफी फ्रेश है और कुछ सुन्दर नजारे भी हैं जाएं तो चलते हैं आगे की ओर सुन्धर फॉलेज्च की ओर और देखते हैं साम के वक्त क्या पता को टाइगर की मुव्मेंट भी दिखेजाए और देखे दोस्तो हिद्र की साइड है वाइल्ड बॉर यह देखें पूरी फेमदी है हिद्र की साइड वाइल्ड बोर यह यह पूरी फैबली है देखे यह भाग यह भाग और यह बहुत ही तगळे होते हैं इनसे ताइगर भी बसता है और यह पूरी फैबली है कुछ मा और उसके छोटे-छोटे बच्चे बहुत सारे बच्चे भी दिखाई दे रहे और इस CND में जंगली सूर कहते हैं जिसके दाथ भी होते हैं और ये टाइगर पे भी अटेक कर देता है ये देखी दोस्तों ये बहुत ज्यादा खतरनाक होता है और ये उपर की साइट से पहाड़ी पे चरते हुए ये देखी इधर की साइट से भी दिखाई दे रहा है चला गया उपर पहाड़ी की ओर तो चलते हैं क्योंकि ये एरिया जादा सेफ नहीं है दोस्तो हमागा दंगरी नाले की ओर और इधर की साइट भी काफी वाइड लाइब की साइटिंग अक्सर हो जाती है क्योंकि ये दंगरी नाला काफी फेमास है और यहां हमने पिल्जे विलोग में आप जाके देख सकते हैं क्या हम यहां है साइटिंग होई थी पूरे एलिफेंट के बहुत तगरे गुरुप की जिस से 20 से 25 हाती थे और ऐसे ही यहां पर अक्सर आपको ताइगर की साइटिंग भी हो जाएगी तो यह है धंगरी नाला और आगे की साइट आजाएगा धंगरी गेट यह देखिए दोस्तो आगे की साइट है धंगरी गेट जो गेट टिकाला का गेट है और जो सबसे फेमस गेट है यहां अक्सर सबसे ज़्यादा साइटिंग धंगरी गेट पर ही होती है तो दोस्तो चलते हैं आगे की और और देखते हैं साम के वक क्या हमें कुछ टाइगर की साइटिंग होगी या नहीं यह देखिए पूरा एरिया बहुत ही खतरनाक हो जाता रात में और जैसे-इसे रात होती जा रही है वैसे-वैसे इदर खत्रा बढ़ता जाता है और रात में इदर फोरेस्ट वाले कहते हैं कि इदर बाइक बिलकुल मना है तो दोस्तों कोशिस करेंगे तो यह दस्ते में कहीं बाइक ना रोखें जो भी दिखाई दे ऊचलते चलते आपको दिखाई दिखा सके यह देखिए हुआ इधार की साईड है सामा दियर यह देखें दोस्त क्या बहतरीन मूवद्मेंट है क्या अगे क्यों डेखें दोस्त क्या भी देख रहा है हूँ सक्ता यह रोड क्रोस करने देते हैं और निकलते हैं आगे क्यों यह देखें दोस्त क्या बेहतरीन तो चलते हैं आगे क्यों तो दोस्तों यह शाम के वक्त कुछ सुन्दर न जा रहे और इधर की साइट काफी सारे स्पॉटेट इयर भी दिखाई दे रहे और साथ में है कुछ लंगूर एक ही फ्रेम है यह देखें दोस्तों इधर की साइट कुछ स्पॉटेट दिया और कुछ लंगूर भी बैठें यह देखें दोस्त लंगूर भी बैठें यह देखें इधर की साइट लंगूर की पूरी फैमिली बैठी देखे दोस्तों कित्ते सारे लंगूर बैठे हैं एक साथ कित्ते सारी फैमली पीछे की साइड है इस पॉर्टिट डिय है दोस्तों यह शाम के वक्त बहुत ही खतरनाक एरिया हो जाता है नीचे आप देख सकते हैं तरकी साइड लगी वे समय इलेक्ट्रिक फैंसिंग यह पिलर पर समय इलेक्ट्रिक फैंसिंग लगी भी है और अभी पिढ़ देती हो एलिफ्रेंड ने सारे पिलर तोड़ दिये थे यह फिर दुबारा रिपेयर हो गए यहाँ बोर्ड भी लगा हुआ हाथी बहुमूले छेतर तो दोस्तों इस एरिया में अक्सर एलिफ्रेंड क्रॉस करते वे दिख जाएंगे यह जंगल है यहाँ कहीं भी आपको कुछ भी दिखाई दे सकता अचानल और शाम के वक्त यह जो बड़ा पनोत नाला है इसका अक्सर आपको टाइकर क्रॉसिंग दिख जाएंगे दोस्तों हमारे बड़े पनोत नाले क्यों यहीं प्रक्सर शाम के वक्त टाइगर देखा जाता है देखे और यह जो पूरा एरिया है यह साथ बज़े के बाद काफी खतरनाख हो जाता है और दिन जल्दी छिपने वाला है तो दोस्तों इधर की साइड यह पूरी टाइगर टैरेक्ट्री है तो टाइगर की 5-6 किलोमेटर टैरेक्ट्री होती है और वो कहीं भी अपनी पूरी टैरेक्ट्री में भूमता रहता है और गूमने के साथ मार्किंग और स्क्रेश मार्क भी करता है यह देखे दोस्तों इ और इधरी की साइड पुल का काम भी चल ला है ये जो टाइम है और ये जो एरिया है ये बहुत ही जादा खतर ना तेशे जित्ती यल्दी हो सके उत्ती यल्दी पार करने की कोशिश करें तो दोस्तो निकल के जाएंगे आगे की ओ और हम जल्दी पहुँचने वाले हैं सुन्दरखाल विले अक्सर आपने वीडियो में देखा होगा ऐसे इस टाइगर ये लेपर्ड भी कर देता है पीछे वाले लोगों पे हमला ये जो बिल्कु एरिया है यही से निकल के जाता है अक्सर शाम के वाप टाइगर तो दोस्तों हम पहुँच चुके हैं सुन्दरखाल विलेज और अब रुकेंगे सुन्दरखाल विलेज पाइंट पर ये है सुन्दरखाल का क्रेसर पाइंट तो दोस्तो यहां रुखेंगे सुन्दर खाल विलेट प्वाइंट पे और पीएंगे के कब चाय पिर निकलेंगे अपने घर की ओड़ तो दोस्तो इस ब्लॉग को यह यह एंड करते हैं मिलते हैं आपसे नएक ब्लॉग में तब तक के लिए गुड़ बाई और ऐसी सुन्द को लाइक करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे नएक ब्लॉग में तब तक के लिए गुड़ बाई